नमस्कार दोस्तों, आप लोग सुन रहे हैं 90.4 मेगाहर्ट्ज़ में कुमाऊं वाणी और मैं हूं आप लोगों के रेडियो दोस्त कविता बिष्ट। श्रोताओं, आज हम एक खास दिवस के बारे में आपसे चर्चा करने जा रहे हैं। जैसा कि आप जानते हैं, मानव शरीर कई तरह के अंगों से मिलकर बना हुआ है, लेकिन अगर हमारे अंगों को ठीक तरीके से कार्य करना हो या मानव शरीर को ठीक तरीके से कार्य करना हो, उसके लिए हमारा मस्तिष्क एक अहम भूमिका निभाता है। तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि मानव मस्तिष्क हमारी ऐच्छिक और अनैच्छिक क्रियाओं को नियंत्रित करता है। ऐसे में अगर हमारे मस्तिष्क में किसी तरह का विकार उत्पन्न हो जाए तो हमारे पूरे जीवन को प्रभावित कर सकता है। वैसे तो मस्तिष्क के कई विकारों को हम कुछ उपचारों, कुछ दवाइयों से ठीक कर सकते हैं, लेकिन हमारे मस्तिष्क में कुछ ऐसे विकार भी उत्पन्न हो जाते हैं जो ठीक नहीं किए जा सकते हैं, यानी कि यह विकार आजीवन हमें प्रभावित करते हैं। इन्हीं में से एक है autism. श्रोताओं, autism जिसे स्वलीनता भी कहा जाता है, आज ही के दिन विश्व भर में 2 अप्रैल को autism दिवस मनाया जाता है। पहली बार 1938 में वियना यूनिवर्सिटी के हॉस्पिटल में कार्यरत हैंस एस्पेरेज ने autism शब्द का इस्तेमाल किया था। एस्पेरेज उन दिनों autism स्पेक्ट्रम, जिसे ASD के नाम से जाना जाता है, इसके विभिन्न प्रकारों की खोज कर रहे थे। बाद में 1943 में जॉन हॉपकिन हॉस्पिटल के कॉर्नर लियो ने सर्वप्रथम autism को अपनी रिपोर्ट में वर्णित किया था। कॉर्नर ने 11 बच्चों में पाई गई उनके व्यवहारिक समानताओं के आधार पर एक रिपोर्ट तैयार की थी और तभी से प्रत्येक वर्ष 2 अप्रैल को autism दिवस मनाया जाता है और लोगों को autism के प्रति जागरूक किया जाता है। वैसे तो श्रोताओं, autism एक गंभीर समस्या है और एक ऐसी जटिलता है जिसे एक दिन में समझ पाना असंभव है, लेकिन फिर भी अगर हम autism दिवस पर आज इस बीमारी को समझने की कोशिश करें, एक छोटा सा प्रयास करें तो वो काफी होगा। इसलिए आज हमसे इस विषय पर एक खास मेहमान जुड़ने जा रही हैं जो हमसे टेलीफोनी के माध्यम से बातचीत करेंगी। तो आइए चलते हैं उन मेहमान के पास और जानते हैं autism के बारे में कुछ महत्वपूर्ण बातें।
नमस्कार मैम, पहले तो बहुत बहुत धन्यवाद आपका कि मुझे इसमें बुलाने के लिए। और मैं इस समय सुबह की जो मेरी टाइमिंग है रिजाल हॉस्पिटल में मैं ओपीडी करती हूँ 10 से 2 की, और इवनिंग में मेरा अपना क्लिनिक है Samadhan mental health and counselling centre, तो 3 से 7 मैं वहाँ पर अपनी ओपीडी करती हूँ।
मैम, जैसे कि autism दिवस है आज, तो उसी को लेके मेरे आज सवाल भी है। सबसे पहले तो मैं ये जानना चाहूंगी autism क्या होता है और ये क्यों होता है?
देखिए मैम, autism एक तरह का न्यूरो डेवलपमेंटल डिसऑर्डर है, है ना, जो जब भी हमारे कोई जेनेटिक कॉम्प्लेक्स जेनेटिक होते हैं वो इन्वायरमेंटल फैक्टर से मिलके ब्रेन डेवलपमेंटल डिसऑर्डर कर देते हैं, कुछ कुछ चेंजेस हो जाते हैं ब्रेन में हमारे, तो इससे हमारा न्यूरोलॉजिकल प्रॉब्लम डेवलप हो जाती है, तो उसी को हम autism कहते हैं।
जी जी।
वैसे हम लोग की जो मेडिकल लैंग्वेज है उसमें हम इसको ASD भी कहते हैं, है ना।
हम्म हम्म।
तो और इसका मैम कोई ऐसा रीजन नहीं है एक्चुअली, autism के होने का कोई भी रीजन नहीं है, कोई स्पेसिफिक हम कहें कि किसी वजह से ये होता है, तो मल्टीपल रीजन है इसके लिए।
जी। हम्म।
जैसे कोई family में पहले किसी को कभी रहा हो कोई autism या कोई भी डेवलपमेंटल प्रॉब्लम रही हो या कोई DNA की प्रॉब्लम रही हो पहले, या सेकंड रीजन ये भी है कि आजकल आप देख रहे हो कि जो शादियां हो रही हैं बहुत एज ज्यादा parents की हैं, उसमें वो कंसीव कर रहे हैं, तो ये भी एक बहुत बड़ा फैक्टर है autism का या कोई भी डेवलपमेंटल डिसऑर्डर के लिए, है ना।
जी जी
तो ये कुछ रीजंस हैं जो जिनकी वजह से autism होने के चांसेस हो जाते हैं।
जी। मैं थोड़ा सा ये जानना चाहूंगी कि हम autism की पहचान कैसे करें, मतलब हम कैसे जाने कि हमारा बच्चा autism जैसी समस्या से अभी जूझ रहा है, इसकी पहचान के कुछ तरीके हो सकते हैं?
तो इनके दो फेजेस हैं मैम।
जी।
एक तो वो है कि parents को पता ही नहीं चल पाता कि मेरे बच्चे को प्रॉब्लम है।
हम्म।
ये फेज बहुत इजी है क्योंकि हम लोग उनको अवेयर कर सकते हैं कि आपके बच्चे को प्रॉब्लम है, और हम जो जो सिम्टम्स मैं आपको अभी बताने वाली हूँ, तो वो सिम्टम्स अगर माँ बाप को अंदाजा आता है कि ये दिख रहे हैं तो वो आपको दिखा सकते हैं डॉक्टर को।
जी।
लेकिन मैम सेकंड फेज हमारा ये जाता है कि जिन parents को पता है कि प्रॉब्लम है, मेरे लिए तो मेरी जो अवेयरनेस का प्रोग्राम करने का एक ही मोटिव है कि मैं उन parents को बताना चाहती हूँ।
हम्म।
मेरे पास parents आते हैं, उनको मालूम भी है, मैं टेस्टिंग भी देती हूँ, रिपोर्टिंग भी देती हूँ, लेकिन वो लोग एक्सेप्ट नहीं करना चाहते। वो लोग ये कहते हैं कि मैम नहीं, कुछ टाइम बाद अपने आप ठीक हो जाएगा, हमें इसकी जरूरत नहीं पड़ेगी थेरेपीज की।
बिल्कुल। हम्म हम्म
तो मेरे लिए वहां काम करना ज्यादा टफ होता है उन लोगों के कंपैरिजन में जिन लोगों को पता ही नहीं है कि मेरे बच्चे को प्रॉब्लम है।
हम्म। जी।
और मैम देखिए कुछ सिम्टम्स ऐसे हैं जैसे अगर जो भी आपको मालूम है कि 2 साल तक के हमारे बच्चे में autism के जो सिम्टम्स हैं वो आपको दिखने लग जाते हैं, है ना।
हम्म हम्म
तो जैसे अगर आपका बच्चा सोशल स्माइल नहीं कर रहा है, जैसे आपके गेस्ट आते हैं या कोई आपके घर में आया वो उससे बात नहीं कर रहा है, कम्युनिकेट नहीं कर पा रहा है, या बच्चा face to face eye contact नहीं कर रहा है किसी के साथ, या बच्चों की स्पीच डेवलप नहीं हो पाई है अभी तक का, या बच्चों की जो ब्रेन फंक्शनिंग है, बच्चा जिस एज का जो काम करना चाहिए बच्चे को वो बच्चा प्रॉपरली नहीं कर पा रहा है, या वो अपना आइसोलेट रहता है, अकेले में खुद में बिजी रहता है।
हम्म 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 हम्म
क्योंकि आपको मालूम है मैम कि autism का जो हिंदी में अनुवाद है स्वलीनता ही है कि अपने आप में रहना, है ना।
हम्म हम्म हम्म
अगर वो बच्चा खुद में है, बच्चों से इंटरेक्ट नहीं कर पा रहा है, कन्वर्सेशन नहीं कर पा रहा है, या अपने जो इमोशनल फैक्टर्स हैं उनको वो शो नहीं कर पा रहा है, अपनी बात को बता ही नहीं पा रहा है, तो ये सब जो सिम्टम्स है ये autism के ही सिम्टम्स हैं।
हम्म
और कुछ parents को पता भी होता है कि मेरे बच्चे में ये प्रॉब्लम है, लेकिन वो उसको एक्सेप्ट ही नहीं करना चाहते हैं।
हम्म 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 हम्म
और बल्कि मैं खुद ही कहना चाहूंगी, जितनी जल्दी अगर हम इनका फाइंड आउट कर लेते हैं कि मेरे बच्चे को autism है और हम उसका ट्रीटमेंट लेते हैं, तो काफी हद तक हम उस बच्चे की ग्रोथ में मदद करते हैं उन लोगों के लिए।
हम्म हम्म। जी बिल्कुल। तो मैम जैसे जब मैं autism यानी कि स्वलीनता के बारे में स्टडी कर रही थी तो मुझे कुछ ऐसे कारक भी नजर आए जो autism को बढ़ावा देने का काम करते हैं। तो क्या वास्तव में ऐसे कुछ कारक भी होते हैं जो autism को और ज्यादा बढ़ावा दे सकते हैं?
बिल्कुल मैम, अगर हम अपने बच्चे के संग कन्वर्सेशन नहीं करते हैं, है ना, अगर हम बच्चे को अकेला छोड़ देते हैं, आजकल आप देख रहे हैं ट्रेंड है कि parents दोनों वर्किंग हैं और आने के बाद हम सब मोबाइल पे हैं।
जी जी।
घर पे अगर हम मोबाइल पे हैं, अपने बच्चे से बात नहीं कर रहे हैं, तो अगर पार्शियली autism भी बच्चे को होगा तो हम उसको बढ़ावा देंगे, हम उसको और बढ़ा रहे हैं।
हम्म हम्म हम्म
कोशिश कीजिए आपके बच्चे में कोई दिक्कत आपको फील हो रही है तो आप उससे प्रॉपर कन्वर्सेशन कीजिए, उससे इंटरेक्शन कीजिए, स्पोर्ट्स में उनको इन्वॉल्व कीजिए।
हम्म हम्म।
एटलीस्ट जितना हम उससे कन्वर्सेशन करेंगे, हम मोबाइल से उसको दूर करेंगे, क्योंकि उन बच्चों के लिए जरूरी है कि स्क्रीन टाइम बिल्कुल ऑफ होना चाहिए।
जी
टीवी, मोबाइल, इन चीजों से मैं चाहती हूँ उनको दूर कीजिए, क्योंकि जितना आप उससे कन्वर्सेशन करेंगे, उसको आउटडोर गेम्स खिलाएंगे तो बच्चा ग्रोथ करेगा, डेवलप करेगा, और जितना वो आइसोलेट रहेगा उतना वो प्रॉब्लम में रहेगा।
जी जी। तो मैम थोड़ा सा इसके उपचार के बारे में भी हम जान लेते हैं, क्योंकि अधिकांशतः मैं देख रही थी इसके उपचार के विषय में कोई भी कहीं पर भी कुछ स्पष्टीकरण हमको दिखाई नहीं दे रहा था कि उपचार है इसका। क्या वास्तव में autism का अभी तक कोई भी उपचार नहीं है?
मैम देखिए, मेडिसिन तो अभी तक इसकी कोई भी साइंटिफिकली नहीं बनी है कि कोई हम दवाइयां दें और इनको हम ठीक कर पाए, बट साइकोथेरेपी और बिहेवियर थेरेपी कुछ चीजें ऐसी हैं जिनसे हम, मैं आपको बताऊंगी भी आने के बाद कि कुछ चीजें ऐसी जिसको हम अप्लाई अगर करते हैं तो बच्चों में काफी हद तक इम्प्रूवमेंट हो सकता है।
हाँ जी जी जी
जैसे autism को मैम हम दो तरीके से डिवाइड करते हैं बिहेवियर्स को ना, एक तो है कम्युनिकेशन और सोशल इंटरेक्शन हमारा कम हो जाता है, और सेकंड उसका है जब उनका हमारा जो बिहेवियर है वो बहुत रिपीटेटिव हो जाता है मैम, रिस्ट्रिक्टेड और रिपीटेटिव है ना, ये दो चीजें होते हैं।
जी जी जी। हाँ जी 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 जी।
तो हम इन दोनों के लिए अगर हम प्रॉपर किसी बच्चे को, किसी पर्सन को साइकोथेरेपी, बिहेवियर थेरेपी प्रोवाइड करते हैं तो और कुछ चीजें ऐसी जैसे प्ले थेरेपी है, ग्रुप सेशंस हैं, या बच्चे को ऑक्यूपेशन थेरेपी है, ये सब चीजें बच्चे को ग्रोथ करती हैं, डेवलप करती हैं।
हम्म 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 हम्म।
और क्योंकि बच्चा कनेक्ट होता है किसी थेरेपी से तो वो अपनी नेगेटिव चीजों को पॉजिटिव में कन्वर्ट करने के लिए मोटिव हो जाता है।
जी जी। तो यानी कि हमें अगर बच्चे की थेरेपी करनी है, यानी कि थेरेपी या कुछ इस तरीके से उपाय हो सकते हैं, पर कोई हम कोई उसको जड़ से खत्म नहीं कर सकते हैं ना। तो हमें क्योंकि इसका तो उपचार है नहीं, तो ऐसे में थोड़ा सा ये मैं जानना हमारे लिए जरूरी हो जाता है, जो autism से पीड़ित बच्चे हैं या जो अभी वयस्क बन चुके हैं, उनके जीवन में किस किस तरह के चैलेंजेस हो सकते हैं।
बिल्कुल मैम, देखिए मैं तो अभी, मेरे को तो अभी काम करते हुए 16 ईयर लगभग हो गया है इस फील्ड में।
जी
तो मेरे पास वो बच्चे भी आए हैं जो बच्चे जब मेरे पास स्टार्टिंग के 4-5 ईयर के बच्चे थे और आज इस वक्त वो 10 to 12 year, 13-14 year के भी हो गए हैं, है ना।
जी जी
और चैलेंजेस है मैम, एक्चुअली होता क्या है, समाज को अवेयर करना हमारे लिए मेन पर्पस है, क्योंकि अगर जब तक समाज इसके लिए अवेयर नहीं होगा हम उन बच्चों को सपोर्ट करने में हमें बहुत मुश्किल आएगी। क्योंकि देखिए कई बार क्या होता है, स्कूल में बच्चा कोई है, autism का बच्चा है, उसकी इंटेलेक्चुअल कैपेसिटी बहुत अच्छी है, उसका आईक्यू बहुत अच्छा है, वो कर सकता है, पर कुछ उसकी ऐसा बिहेवियर है जिसको इम्प्रूव करना भी बाकी है। पर जो स्कूल का सपोर्टिंग सिस्टम है या जो बच्चों की जो कनेक्टिविटी है उसके संग वो प्रॉपर नहीं हो पा रही है।
जी जी
तो हमें कोशिश करनी है कि स्कूल्स में भी, हमें parents के लिए भी और सोशल वेलफेयर में भी हमें एक प्रॉपर काउंसलिंग सेशंस की जरूरत है मैम, कि हम लोगों को अवेयर कर पाए इस प्रॉब्लम के लिए कि इस प्रॉब्लम का जो सोल्यूशन है वो हमारा सपोर्ट है एक्चुअली, कोई नहीं है या कोई ऐसा कोई ट्रीटमेंट नहीं है उनका प्रॉपर ट्रीटमेंट जो तरह से ठीक हो सकते हैं, लेकिन with psychotherapy and behaviour therapy हम उनको इतना इम्प्रूव कर सकते हैं कि वो अपनी इंडिपेंडेंट लाइफ प्रॉपरली जी सकते हैं।
जी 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 बिल्कुल। हम चाहते हैं कि हमारा बच्चा autism या कोई भी मानसिक जो समस्या है उनसे जूझे ही ना, तो इसके अभी से क्या कुछ तैयारी कर सकते हैं या थोड़ी सी अवेयरनेस हम अपने अंदर ला सकते हैं ताकि आने वाले फ्यूचर में जो हमारी जनरेशन हो वो इस तरह की प्रॉब्लम में फंसे ही ना।
बिल्कुल मैम, डेफिनेटली कुछ चीजें ऐसी हैं कि अगर आपके बच्चे को, किसी बच्चे को माइल्ड अगर autism भी है या हमको बचना चाहते हैं तो कुछ हमारे ऐसे टिप्स हैं मैम जिनको हमको रेगुलर फॉलो करना चाहिए।
हम्म। जी
और बल्कि मैं तो कहूंगी कि ये पर्टिकुलर हर parents को यूज करना चाहिए, क्योंकि हर बच्चे में इम्प्रूवमेंट की जरूरत हमेशा होती है, है ना।
जी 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 जी
तो जैसे फर्स्ट जो चीज है मैम, आपके अपने बच्चों से एक तो बहुत पोलाइटली बात करनी चाहिए।
जी
मैं ये देख रही हूँ कि आजकल parents खुद भी इरिटेट रहते हैं और बच्चों से जब भी वो बात करते हैं तो एक उनकी जो टोन होती है बहुत हाई होती है, है ना, बहुत इरिटेशन से या एग्रेसिव होकर बात करते हैं, या जब भी हम बात करते हैं बच्चों से सिर्फ लेक्चरशिप की तरह बात करते हैं कि हम किसी को लेक्चर दे रहे हैं।
हम्म
तो कोशिश कीजिए बच्चों की फ्रेंड बनने का और बहुत पोलाइटली उनसे बात कीजिए, है ना।
जी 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 जी
जितना हम धीरे धीरे उनसे साफ साफ बात करेंगे बच्चों से तो बच्चा उतना शांत होता है, उतना वो पोलाइट रहता है।
जी
और सेकंड थिंग, हमेशा इजी वर्ड्स का यूज कीजिए बच्चों के संग बात करने में।
जी
इजी मीन्स ऐसे शब्दों का इस्तेमाल करना है जो वो समझ सके प्रॉपरली, और कभी भी बच्चों के संग एब्यूजिंग लैंग्वेज में बात नहीं करनी है।
हम्म जी
और कोशिश कीजिए उनको प्रॉपर टाइम देने का।
जी
आप कितना भी बिजी हैं, अगर दोनों parents वर्किंग भी हैं तो एटलीस्ट आपको पूरे दिन भर में 1 घंटा जो टाइमिंग होनी चाहिए बच्चे को प्रॉपर देनी चाहिए, जिसको हम क्वालिटी टाइम कहते हैं, कि आपको बच्चे को लगे हम मेरे parents मेरे साथ हैं, है ना, वो बहुत जरूरी है।
जी बिल्कुल।
और सेकंड थिंग कि अपने बच्चे को या जो भी बच्चा है आपका जिसको प्रॉब्लम आपको लग रहा है कि माइल्ड है autism, तो उसको इंडिपेंडेंट काम करने की हैबिट डालिए।
जी जी
हम लोग कोशिश करते हैं बच्चे को पैम्पर करने के लिए सारा काम खुद करने लगते हैं, बच्चों को सब्जी पहनाने, शूज पहनाने, कॉम करना है।
हम्म।
तो कोशिश कीजिए बच्चे अगर 3 to 4 year से अबव होते जा रहे हैं तो बच्चों को इंडिपेंडेंट काम करने की हैबिट डालिए।
जी हम्म।
अपना ग्लास खुद लें, अपनी बॉटल अपने आप भरें। तो जैसे जैसे हम बच्चों में ये कैपेसिटी को डेवलप करते हैं, बच्चों का डेवलपमेंट हम लोग कर रहे होते हैं Without therapy.
हम्म।
ये भी एक साइकोथेरेपी की तरह ही होता है कि हम बच्चों को इंडिपेंडेंट काम करते हैं, देते हैं।
जी
और अब जो भी घर का आपका वातावरण है, जो भी आपका एटमॉस्फेयर है घर का, बहुत शांत और बहुत अच्छा होना चाहिए।
जी बिल्कुल।
parents की भी आपस में लड़ाई झगड़ा, ये सब चीजें इन फ्रंट ऑफ child कभी भी आपको ये चीजें यूज नहीं करनी है।
अब जाते जाते इस दिवस पे आप हमारे समुदाय को कोई संदेश देना चाहेंगे, क्योंकि आप भी एक मनोचिकित्सक हैं और आपने autism के मरीजों को भी बहुत करीब से देखा है, उनके parents को भी बहुत करीब से देखा है, क्योंकि अगर बच्चा कुछ चीजें झेल रहा है तो उनके parents भी कुछ चीजें झेल रहे हैं, और दूसरा समुदाय का जो रवैया है ऐसे बच्चों को लेके वो उतना सकारात्मक नहीं हो पाता है। तो आप क्या उन सब लोगों को कोई संदेश देना चाहेंगे अपनी तरफ से?
बिल्कुल मैम, मैं ये बात हर बार अपनी हर स्पीच में कहती हूँ कि हमारे लिए हमारा बच्चे की mental health सबसे बड़ा एक हेल्दी mental health एक पर्पस होना चाहिए। हमें कभी भी सोचना मैम कि अगर मेरा बच्चे को प्रॉब्लम है, मैं इसलिए वहां नहीं जा रही हूँ डॉक्टर के पास कि लोग क्या कहेंगे।
हम्म।
मुझे लगता है हम उन लोगों की वजह से अपने बच्चे की लाइफ को स्पॉइल कर रहे हैं। जो बच्चा स्टार्टिंग के माइल्ड जब उसको प्रॉब्लम है किसी भी तरह की, चाहे कोई भी मेंटल प्रॉब्लम हो उसको, चाहे स्ट्रेस हो, anxiety हो, autism हो या कोई भी हो, अगर आपको स्टार्टिंग से ही अंदाजा आ रहा है कि थोड़ी सी प्रॉब्लम है और वो वहीं काउंसलिंग से और साइकोथेरेपी से शॉर्ट आउट हो सकती है, पर हम बीइंग अ पेरेंट सिर्फ लोगों के डर से कि लोग ये ना कहें कि मेरे बच्चे को ये प्रॉब्लम है, तो हम डॉक्टर को अवॉइड करते हैं, हम काउंसलर को अवॉइड करते हैं और हम उस स्टेज में पहुंच जाते हैं जब हमें दवाइयों की जरूरत पड़ती है।
जी। हम्म। जी
तो मैं सारे समाज से सिर्फ एक ये मैसेज कन्वे करना चाहती हूँ कि प्लीज अपने बच्चे के ट्रीटमेंट तब कराइए जब उसकी स्टार्टिंग हो, जब उसको शुरुआत हो प्रॉब्लम की।
जी। तो श्रोता, आपने सुना विनीता कपूर जी को, जो अभी एक मनोचिकित्सक के रूप में कार्य कर रही हैं और बहुत सारे autism से पीड़ित बच्चों के साथ भी वह कार्य कर चुके हैं। तो वर्तमान में अगर हम बात करें autism के बारे में, दुनिया में लगभग 7 करोड़ आबादी 2010 तक autism से प्रभावित थी।
और अभी वर्तमान में भारत में autism से ग्रसित लोगों की संख्या लगभग 1 करोड़ 70 लाख तक पहुंच चुकी है। autism के प्रति लोगों को जागरूक करके ही इस समस्या का समाधान किया जा सकता है, क्योंकि जैसा कि डॉक्टर ने भी कहा, इस बीमारी का अभी तक कोई पूर्ण तरीके से इलाज नहीं है। इसलिए हमें अपने बच्चों की गतिविधियों को समझना होगा और अगर हमारे आसपास कोई autism वाला बच्चा है तो उसकी हम मदद कर सकते हैं। हम मदद ऐसे कर सकते हैं, उसके प्रति हम और अधिक संवेदनशीलता प्रकट कर सकते हैं, उनका हम बेहतर तरीके से ख्याल रख सकते हैं, साथ साथ ही उनके परिवार को हम मोरल सपोर्ट भी कर सकते हैं। इससे कहीं ना कहीं उन्हें autism से लड़ने में मदद मिलेगी। तो श्रोताओं, आज था हमारा autism पर यह खास कार्यक्रम। उम्मीद करते हैं इस कार्यक्रम से आपने बहुत अधिक ना सही autism की कुछ महत्वपूर्ण बातों को जरूर जाना होगा। इसी के साथ मैं कविता बिष्ट आपसे लेती हूँ इजाजत। फिर होगी मुलाकात किसी अन्य दिवस पर। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, स्वस्थ रहें और मुस्कुराते रहें।